मुश्किल हालात का सामना करते हुए किसान आंदोलन आज अजसी दिनों से अधिक से चल रहा है इस दोरान इस आंदोलन को बहुत तरह से बदनाम और परिशान करने की कोशिशे हुई है इनके बावजूद अब तक किसान अपनी मांगों पर डटे हुए है इस आंदोलन की सफलता में एक बहुत बड़ा योगदान यहां के वॉलिंटियर्स का भी है नियूस क्लिक ने सिंगू बॉर्डर पर मौजूद कुछ ऐसे ही वॉलिंटियर्स से बात की और उनसे जानने की कोशिश की कि वे क्यूं इस आंदोलन से इतनी गहराई से जुड़े हुए हैं असी स्टूडेंट हैं यह जो शिंगर्ष हैं जो एक पड़े लिखे लोकों ने इस पर शरकत की है तो हमारा भी फार्द बानता है कि हम एज आ स्टूडेंट क्या भूम का नबाएं तो हमें लगा कि हमें वहां एक आरजी लाइबरेरी उपन करनी चाहिए इनसे काफी लोग जो जिन पर समा होता पड़ने के लिए उनके लिए लाइबरेरी उपन कर रखी है और यह शिंगर्ष जो आप बोल रहेगी शिंगर्ष कैसा है और शिंगर्ष देवाई डे बढ़ रहा है जैसे कि हम पहले आए थे आमको कम से कम आज 77 यहां बैठे हुए हो गए हैं इस अंदॉलन को हम शुरू से देखते हैं कि यह दोलन डे बाई डे इतना बढ़ रहा कि पहले हमारे पास 1300 क्रीभी किताबे थी जब बढ़ रहा है तो हमें भी अपनी किताबों को बढ़ाना किताब कि इस किताब जो घृ दोड़न से किताबह कर आप कितामें और जो थी आंदॉलन है तो कि यह थे ने थोटना चानट से जाए हैं इतना यह ऑनलोलन बढ़ रहाए हैं हम महाली से आए हैं महाली जब जी डेंटल क्लिनिक से मैं आया हूँ यह जो डेंटल अब देख रहे हैं डॉक्टर ऐसे सालू वाले जी सके इंचार्ज है मैं उनके साथ प्रैक्टिस करता हूँ तो हमारी टीम यहां पे 26 नुवंबर को आ चुकी थी जब यह अंदॉलन स्टार्ट हुआ हूँ और तब से हम यह निश्काम सेवा कर रहे हैं तो इस अंदॉलन का सबसे में हमको पता होने चीक अंदॉलन चल क्या रहा है यहां यह किसानों का अंदॉलन है और किसान अंदॉल फसल ले लेगा तो वो उनको स्टोर करके पैक करके बेचेगा तो कंस्यूमर भी मरेगा और किसान से जिन से लेगा उनको वह मरेगा तो एक तरह किसान जो है वो कश्टमर के लिए भी लड़ रहे हैं लोको लोग सोचते हैं कि हम को क्या कुछ लोग को मैंने फेस्बू को मैंट दे कि हम बिस्किट खा लेंगे पर भाया बिस्किट भी कि यहूं से ही बनेगा तो इसकंदर जो लोकल लोग है उनको भी सपोर्ट करना चाहिए यहा है मैं यहां पर एक वोलंटिय हूँ मुझे यहां पर आके आज की डेट से आंपूस्ट फिफ्टी 3 डेश हो गये है मैं यहां पर जुड़ी थी पहले तो मैं यह प्रोटेस्ट सिप देखने आई था बत न यहां पाने केर बाद ने देखा कि यहां से जीत कर जाना अपने आप में एक आवार्ड होगा लाइफ में हमने बहुत कुछ लाइक बहुत सारे अब स्वाबस घर जाओंगी तब तक मैं भी यहीं पर बैठी रहोंगी और मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि और भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सोचते हैं कि यार मेरे जाने से क्या हो जाएगा आपके एक के आने से यह प्रोटेस्ट और स्ट्रॉंग होगा यह अपना participation दिया था